Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम जानेंगे इस तरह की डोरी पाइपिंग, जो readymade dori piping आजकल आ रही, काफ़ी ट्रेंड में है ये। इसे हम blouse पे कैसे अटैच करेंगे और डायरेक्ट हम इसे और एक पट्टी के साथ अटैच करेंगे। तो इस तरह से पहले हमें इसको लगा लेना है और साथ ही में और एक पट्टी को भी हम यूँ हमारे नेक लाइन के जहाँ पे हमारी बटन पट्टी है वहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। और देखिए इस तरह से हमें पाइपिंग को हल्का सा खींचना है, बट हमें और एक पट्टी को हल्के हाथों से छोड़ते जाना है। हम सिर्फ पाइपिंग खींचेंगे और एक पट्टी को हम नॉर्मल हाथों से छोड़ते जाएंगे। इस तरह से देखिए और एक पट्टी को हमें बिल्कुल भी नहीं खींचना है, हमें पाइपिंग को हल्का हल्का सा खींचना है, क्योंकि जब भी हम इस तरह की readymade piping को राउंड नेक लाइन पे लगाते हैं तो वो थोड़ा सा लूज़ हो जाती हैं और थोड़ी उठी उठी सी रहती हैं। इसलिए जहाँ पर भी हमारा राउंड शेप आता है वहाँ पे तो हमें थोड़ा और अच्छे से इसे पूरी तरह से खींच के रखना होगा। इस तरह से बहुत ही पतली और बहुत ही अच्छी हमारी डोरी पाइपिंग लग जाती है। और ये आजकल काफ़ी ट्रेंड में है readymade dori piping. ये थ्रेड से कलरफुल मिलती है, जिस भी कलर की आपको चाहिए हो हर कलर में अवेलेबल होती है मार्केट में। और थ्रेड से ये पूरी पाइपिंग बनी होती है, थ्रेड से सैटन स्टिच जैसे होती है, बिल्कुल उसी तरह से ये पूरी पाइपिंग बनी होती है। तो बिल्कुल इसी तरह से हम पूरे blouse में जो है डोरी पाइपिंग जो हमारी है वो हम इस तरह से खींच कर रखेंगे और हमारा जो अरेब स्ट्रिप का फैब्रिक है उसे हम हल्के हाथों से लगाते हुए पूरे नेकलाइन पे फिनिश कर लेंगे। और लास्ट में जहाँ पर हमारी ये डोरी पाइपिंग और नेकलाइन फिनिश हो रही है पूरी, वहाँ पर भी हम इसे देखिए एक्स्ट्रा जो है वो हम कट कर देंगे यहाँ से। और हमारा मेन जो फैब्रिक है पाइपिंग का उसे भी कट कर देंगे, स्ट्रिप का जो फैब्रिक है, और ऐसे फोल्ड करते हुए हम लास्ट की स्टिच ले लेंगे। फिर उसके बाद आप देख सकते हैं कि कितनी फिनिशिंग से ये लग गई है। और यहाँ पर हमने कोई भी सिंगल फुट का यूज़ नहीं किया, ये डबल फुट से नॉर्मल जो स्टिचिंग फुट है उसी से मैं लगा रही हूँ इसे, बहुत ही आसानी से लग जाती है। अब इस तरह से देखिए हमें हमारा जो औरेब स्ट्रिप है उसे दूसरी साइड में करते हुए स्टिचेस को हमें इस तरह से साइड में लेना है, जिससे कि हमारा मेन फ्रंट में जो स्टिचेस हैं वो बहुत ही कम आए। इस तरह से देखिए हम साइड में यूँ स्टिचेस लेते हैं तो इससे हमारी फिनिशिंग जो है वो blouse में बहुत ही अच्छी आती है। बिल्कुल ऐसे ही फैब्रिक को स्ट्रेच करते हुए पूरे blouse में हमें ऐसे स्टिच ले लेनी है। ये हमारी और एक स्ट्रिप दूसरे साइड में है और हमारा पूरा blouse एक साइड में है। यहाँ पर भी एक्स्ट्रा फैब्रिक हटा के और एक स्ट्रिप को हम इस तरह से स्टिच ले लेंगे। उसके बाद में आप देख सकते हैं इतनी फिनिशिंग आ गई है इसमें। अब हमें ये और स्ट्रिप जो है अंदर के साइड फोल्ड करते हुए या तो आप हैंड हैमिंग कर लीजिए या आप मशीन से स्टिचिंग कर लीजिए। मैं यहाँ पर मशीन से स्टिचिंग करके आपको दिखाती हूँ। हैंड हैमिंग से बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है, बट अगर आप मशीन से भी स्टिच लेते हैं तो भी फिनिशिंग वैसे ही रहती है। तो यहाँ पर देखिए जिन लोगों को फ्रंट में मशीन की स्टिचिंग पसंद नहीं है उनके लिए आप हैंड हैमिंग करके दे सकते हैं। अब यहाँ पे और एक स्ट्रिप को हम यूँ डबल फोल्ड करते हुए सिंगल स्टिचिंग ले लेंगे मशीन से।
पूरे blouse में इसी तरह से हम कंप्लीट कर लेंगे तो हमारी जो डोरी पाइपिंग है वो बनकर कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद हम जो भी हमारा नेक लाइन है उसे आयरन करके हम सेट कर देते हैं। तो इससे हमारी डोरी पाइपिंग जो है वो और भी अच्छे से सेट हो जाती है और बहुत ही फिनिशिंग से पूरी पतली डोरी पाइपिंग हमारी लगकर आप देख सकते हैं कंप्लीट हो जाएगी। तो ये रहा इस डोरी पाइपिंग का ओवरऑल लुक। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही होगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें और बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ अच्छे अच्छे डिज़ाइनर आइडियाज़ और बुटीक मैनेजमेंट टिप्स के लिए। मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट डिज़ाइनर वीडियो में। Thanks for watching friends.